नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका learning today leading tomorrow YouTube channel में। मैं विनीत पवार आपका साथी शिक्षक। आज आपको बताने वाला हूँ कि आपको अपनी दीक्षा पोर्टल, जो दीक्षा आईडी है, आप उसके उसे कैसे जो है मानव संपदा पोर्टल से ऐड कर सकते हैं, क्योंकि जो भी आप वहाँ पर ट्रेनिंग प्रशिक्षण ले रहे हैं उनका सीधा जो डिटेल आपके मानव संपदा आईडी पर जो है रजिस्टर हो जाए, उस पर रिकॉर्ड हो जाए उसका, तो इसलिए आपको जोड़ना भी काफ़ी आवश्यक है और उसको मैं बताने वाला हूँ आपको। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप जो है अपनी दीक्षा आईडी पर जाइए, दीक्षा ऐप पर जाइए। उसे जैसे ही आप ओपन करेंगे, जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको इस तरह का डैशबोर्ड दिखाई देगा। डैशबोर्ड में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो मीनू वाला ऑप्शन है, मीनू वाले ऑप्शन में आपको जो भी आपकी आईडी जो है क्या हो चुकी है वहाँ पर पहले से एंटर होंगे आप, तो आपको पहले लॉग लॉग आउट कर देना है। ठीक है, यहाँ से जाएंगे मीनू में और आपको क्या करना है, लॉग आउट कर देना है। यहाँ पर नीचे सबसे नीचे लॉग आउट का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। अब आप यहाँ से लॉग आउट कर चुके हैं। दोबारा से लॉगिन करने के लिए जब आप इसको आ, क्या करेंगे, आपको प्रोफाइल में जाना है और प्रोफाइल में जाकर आपको लॉगिन करें का ऑप्शन को क्लिक करना है। जैसे ही आप इसको लॉगिन वाले उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरह की स्क्रीन आपको दिखाई देगी। इस स्क्रीन पर सबसे नीचे आपको जो है लॉगिन विद स्टेट सिस्टम आपको दिखाई दे रहा है वो लिखा हुआ, आपको उस पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे आपको यहाँ पर जो है ड्रॉप डाउन लिस्ट मिलेगी, जिसमें आपको अपने स्टेट को जो है सिलेक्ट करना है, स्टेट उत्तर प्रदेश। ठीक है, आपको उसको सबमिट कर देंगे और सबमिट करने के पश्चात यहाँ पर आपसे आपकी जो है यूज़र नेम पासवर्ड मांगा जाएगा। देखिए यहाँ पर ये यूज़र नेम पासवर्ड आपको भरना है, वो आपका मानव समुदाय आईडी का भरना है। ठीक है, जैसे मैंने अपना भर दिया है ऐसे ही आपको भरना है। ठीक है, और आपको पासवर्ड पता ही है आपको मानव समुदाय का क्या है पासवर्ड, तो उसके अकॉर्डिंग आपको इसमें अपनी डिटेल्स फिल करनी है। इसके बाद आपको कैप्चा भर देना है। जैसे ही आप कैप्चा इसमें जैसा आपको दिखाया गया है वैसे ही आपको कैप्चा भरना है और फिर आपको लॉगिन कर देना है। जैसे आप लॉगिन करेंगे यहाँ पर इस तरह की आपको स्क्रीन आपको दिखाई देने लगेगी, हम तैयारी कर रहे हैं, प्रतीक्षा कीजिए। थोड़ी देर बाद ही जो है आपको स्क्रीन दिखाई देगी, जिसमें आपको जो है आपका नाम, आपके स्कूल का नाम, आपके ब्लॉक का नाम, आपके ज़िले का नाम और आपके राज्य का नाम ये आपको दिखाई देगा। आप इससे जो है चेक कर लीजिए कि क्या सही आ रहा है। अगर सही नहीं आ रहा है तो आप मानव संपदा आईडी पर अपनी डिटेल को सही करवाइए। इसका मतलब आपकी मानव संपदा आईडी पर आपका डिटेल जो है सही नहीं है। ये इस तरह से आप अपने जो है दीक्षा अकाउंट को आप मानव संपदा अकाउंट से जोड़ सकते हैं। बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपके जितने भी प्रशिक्षण होंगे डायरेक्ट आपके मानव संपदा आईडी से जुड़ जाएंगे और वहाँ पर जो है डिटेल्स आपकी जुड़ती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद, सभी इसको ज़रूर ऐड कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।